परिवायन मंत्री ने हर्याना रोनिवेज के जुड़े विभिंग करमशारी योनवीनों की पदाधिकारियों की पैठक की पलपल चेंडिकर से विशेच दिपॉर्ण हर्यान के परिवायन मंत्री मोलचंग शर्मा ने कहा है कि हाटाली करमशारियों पर एसमा हाटाने के बारे में संपतिर दिश्ट्रिक अटर्नी को पत्र लिखा जा चुका है साथ ही वे HDFC वे ICICI कॉर्परेशन वे भारतिय स्टेट पैंग को अपना सैलरी अकाउंट खुलवाकर कि 35 लाक रुपे तक की दुरघटना विमा सुविदा का लाब उठाव सकते हैं प्राकर्तिक मृत्यू के मामले में मृत क्रमचारी के परिशनों को 10 लाक रुपे की विमा राश्य मिलेगे। परियान मंत्री ने यह भी बात हर्याना रोडवेश से जुड़ी विभिन क्रमचारी युन्यों के पदाधिकारियों की एक बैठक में कहीं। सुहार्त्पुन माहुल में इस तरह की बैठक में करमचारी नेताओं ने अपनी मांग रखने के साथ कई राचनात में जोजाव भी दिये। उन्हें कहाँ कि आज के दिन करमचारीयों की ऐसी कोई मांग नहीं है जित पर कोई कारवाई ने की गई हो। उननका कि COVID-19 और महामारी ने पूरी तरह से दुनिया को लिला कर रख गिया है और ऐसा कोई शेत्र नहीं है जिस पर इसका असर ने पड़ा हो। इसलिए जाहिर सी बात है कि इस महामारी से विभाग की योजनाई भी प्रभावित हुई है। वरना 867 बसें विभाग के इस बेड़े में शामिल हो गई होती। पर वेनमंत्री ने कहा कि जहां तक बेड़े में नई बसे शामिल करने की बात है तो इस बारे में हमें इलेक्ट्रिक और सियेंजी बसों पर विचार करना होगा। भविशें में जब भी नई बसे खरीदी जाएंगी उनका वार्षिक रख रखाओ अनुबंद आधार पर सुनिक्चित किया जाएगा। फिर उचित करमचारियों के प्रशिक्षन की भी व्यवस्ता की जाएगी। उनका की करमचारी विभाग की जान है और उनके रहते ऐसा कोई भी काम नहीं किया जाएगा जिस से विभाग या करमचारियों के हिप रभावित होते हो। उनका की दिशंबर तक लगबग दो सो कचाश पतानोतिया और उखो जाएगी। अब देखें परपर के खाश रिपोर्ट। कर दिशंबर। थाय रिपोर्ट। झाल झाल झाल